वेल, दोस्तों इन टुडेस वीडियो में आपको ये तो बताऊंगा ही कि कितने टाइप के Vacuum Cleaner होते हैं, कौन सा Vacuum Cleaner क्यों अच्छा है एंड Vacuum Cleaner खरीदने से पहले क्या क्या ध्यान रखना है। साथ ही साथ आपको इंडिया के टॉप 5 best vacuum cleaners बताने वाला हूं जो कि इन 2023 आप परचेस कर सकते हो। बाकी अगर आप ETetra Hub पर नए हो then hit the subscribe button, बगल वाले बेल आइकन को दबा दो। बाकी गाइस चलिए let's get started. Guys list start करने से पहले मैं आपको कुछ पॉइंट्स कवर कर दूं। लाइक देखो, नॉर्मली Vacuum Cleaner ना तीन तरह के आते हैं, canister vacuum cleaners, hand held vacuum cleaners and lastly robotic vacuum cleaners. अब सारे झंझटों को छोड़ के एक बेस्ट चीज बताऊं ना, तो जो कैनिस्टर वैक्यूम क्लीनर्स होते हैं ना, ये सबसे बेस्ट माने जाते हैं एंड प्रैक्टिकल है। सेकेंडली आती है सक्शन पावर। हर एक Vacuum Cleaner में ना सक्शन पावर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर है। सक्शन बेसिकली उसकी पावर है किसी भी धूल को, मिट्टी को या फिर किसी भी चीज को अंदर खींचने की। तो जितनी ज्यादा सक्शन पावर उतनी ज्यादा अच्छी क्लीनिंग। अभी आती है पावर वेटेज। तो देखो तो देखो जितनी ज्यादा पावर होगी उतना ज्यादा पावरफुल आपका Vacuum Cleaner होगा। साथ ही साथ ये जरूर देख लेना कि आपको कम पावर वेटेज में एक ज्यादा सक्शन मिल जाए तो आप उस वाले को भी परचेस कर सकते हो। अब इसके बाद ना कुछ वैक्यूम क्लीनर्स एयर फिल्टर्स के साथ भी आते हैं, तो मेक श्योर अगर आप ऐसा Vacuum Cleaner ले रहे हो जिसमें एयर फिल्टर लगा हुआ है तो आप ये देख लेना कि वो एयर फिल्टर रिमूवेबल हो या फिर रीयूजेबल हो जिसमें आप दूसरा लगा पाओ। अब Vacuum Cleaner में एक और चीज होती है विच इज डस्ट बैग, तो वो भी आप चेक कर लेना कि जो भी आप Vacuum Cleaner ले रहे हो उसमें रीयूजेबल डस्ट बैग है या फिर उसमें डस्ट बैग है ही नहीं। अब इन सारी चीजों के अलावा एक और चीज है विच इज वारंटी। तो जितनी ज्यादा वारंटी होगी उतना ज्यादा आपके लिए अच्छा है। बाकी सारे पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए इस वीडियो को पूरा देखना सो that आपको क्लियर हो जाए कौन सा Vacuum Cleaner आपको लेना है। वेल अभी शुरू करते हैं हमारी top 5 best vacuum cleaner in India 2023 की लिस्ट को, जहां नंबर 5 पे आता है BLACK+DECKER का ये Vacuum Cleaner. अब ये जो Vacuum Cleaner है 15 लीटर कैपेसिटी के साथ आता है। यहाँ पर आपको पावर वेटेज 1400 वॉट्स की मिलती है, बट जो सक्शन है ना वो आपको 16 केपीए की मिलती है। अब ये wet and dry vacuum cleaner है, तो आप वेट एरिया को या फिर ड्राई दोनों में इसको यूज कर सकते हो। एक पॉइंट और बता दूं कि जो वैक्यूम क्लीनर्स है ना अलग अलग फीचर्स के साथ आते हैं, कोई वेट के लिए आता है, कोई ड्राई के लिए आता है। तो अगर आप सिर्फ ड्राई Vacuum Cleaner लोगे तो उसमें आप गीली जगहों पर वैक्यूम नहीं कर सकते, तो make sure wet and dry vacuum cleaner purchase करो। अब इस Vacuum Cleaner में आपको ब्लोअर भी देखने को मिल जाता है जो कि HEPA फिल्टर के साथ आता है। बाकी इसका जो डस्ट बैग है वो रीयूजेबल है, आप उसको वॉश करके रीयूज कर सकते हो। यहाँ पर जो इनकी कॉर्ड लेंथ है ना वो 5 मीटर की आती है, जो कि काफी ठीक चीज है। अब आपको कॉर्ड लेंथ अपने हिसाब से देखनी है कि आपके लिए ठीक है या नहीं। एंड कुछ एसेसरीज मिल जाती हैं जो कि आपको स्क्रीन पे दिख रही होंगी। अब BLACK+DECKER का ये जो Vacuum Cleaner है ना बाहर से फुल प्लास्टिक बॉडी में आता है, नीचे की तरफ आपको टायर्स देखने को मिल जाएंगे। Vacuum Cleaner के साथ आपको एक साल की वारंटी मिल जाती है। But the important factor is जिस प्राइस में आता है ना उस प्राइस में मेरे हिसाब से काफी ज्यादा प्राइस है इसका, जो वैल्यूज ये दे रहा है उसके कंपेरिजन में। यहाँ पर आपको फाइव थाउजेंड रुपीज में देखने को मिल जाता है, बट इतना प्राइस देने के बाद भी आपको जो सक्शन कैपेसिटी है वो 16 केपीए का मिल रहा है, जबकि इस बजट में कई वैक्यूम क्लीनर्स हमें 18 टू 20 केपीए की पावर दे देते हैं। अब यार आपको देखना है, अगर आपको कोई भी ऐसा Vacuum Cleaner ना मिले जिसमें आपको सक्शन कैपेसिटी 18 या 20 मिल रही है इस प्राइस में, तो आप डेफिनेटली 16 केपीए वाले इस Vacuum Cleaner को ले सकते हो। अगर आपको नॉर्मल काम है तो आपका काम आसानी से चल जाएगा।
Now guys here comes the fourth one which is Eureka Forbes wet and dry Ultimo. Guys Eureka Forbes का ये जो vacuum cleaner है ना, ये भी लगभग उसी प्राइस पे आता है जो BLACK+DECKER लेके आता है, बट यहाँ पर कुछ अच्छी चीजें मिल जाती हैं आपको। लाइक देखो पावर वेटेज तो वही 14 वॉट की आती है जो कि दोनों में सेम रहती है, लाइक वेट एंड ड्राई में। बाकी यहाँ पर आपको जो सक्शन है ना वो 18 केपीए का मिल जाता है, तो BLACK+DECKER से थोड़ा सा बेटर है, जिसको आप तीन अलग अलग मोड्स में यूज कर सकते हो, हाई मीडियम लो। साथ के साथ ब्लोअर भी मिलता है आपको इसमें। अब ये जो Vacuum Cleaner है ऑटो शट ऑफ टेक्नोलॉजी के साथ आता है, तो जैसे ही हीटअप होगा या ज्यादा ओवर हीटिंग हो जाएगी तो ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा। बट इसकी एंड BLACK+DECKER की जो क्लीनिंग है ना वो इतनी ज्यादा एफिशिएंस नहीं है। लाइक ये जो सक्शन कैपेसिटी है ना हमारे इंडियन मार्केट के हिसाब से इतनी ज्यादा अच्छी नहीं है। लाइक आपको मिनिमम 20 से 21 सक्शन वाला Vacuum Cleaner purchase करना चाहिए। बट यार अगर आप टाइट बजट में हो, आपको ऑफिस क्लीनिंग वगैरह के लिए कोई Vacuum Cleaner चाहिए, तब आप इनको प्रेफर कर सकते हो। Eureka Forbes के साथ आपको कुछ इतने तरह के अटैचमेंट्स मिल जाते हैं जो कि आप देख पा रहे हो स्क्रीन पे। अब यहाँ पर आपको सक्शन तो काफी अच्छा मिलता है, बट इसका जो डस्ट टैंक है ना वो केवल 9 लीटर की कैपेसिटी के साथ आता है, जो कि काफी कम है। इसके अलावा आपको सेम 5 मीटर की कॉर्ड मिल जाती है जो कि 360 डिग्री स्वेवल है, 78 डीबी की इसकी नॉइज लेवल है and around 20 minutes run time आता है। यहाँ पर लगभग 20 मिनट में इसका जो बैग है वो फुल हो जाता है। अब गाइस ये जो Vacuum Cleaner है पांच हजार आठ सौ रुपए के प्राइस पे आता है, बट मैं आपको दोनों ही वैक्यूम क्लीनर्स को रिकमेंड नहीं करता। जो इस वीडियो पे नंबर 1 पे मैं आपको बताऊंगा ना, उससे एक बार आप इसकी प्राइस को कंपेयर करना एंड फीचर्स को, देन डिसाइड करना कौन सा Vacuum Cleaner आपको परचेस करना है। Now guys here comes the third one which is Karcher WD3। यार ये जो Vacuum Cleaner है ना ये भी वेट एंड ड्राई दोनों तरह से काम करता है। 1000 वॉट के वेटेज के साथ में आता है। आपको 7 लीटर की टैंक कैपेसिटी मिल जाएगी, ब्लोअर इसमें भी मिल जाता है एंड रिमूवेबल फिल्टर्स भी मिलते हैं इसके अंदर। अब ये जो Vacuum Cleaner है garden एंड होम क्लीनिंग के लिए काफी अच्छा है। आपको यहाँ पर भले ही वेटेज कम मिले, बट ये जो Vacuum Cleaner है ना बाकी दो Vacuum Cleaner से थोड़ा सा अच्छा परफॉर्म करता है। आपको यहाँ पे दो सक्शन ट्यूब्स मिल जाती है, वेट एंड ड्राई फ्लोर का नोजल मिल जाता है, क्रीविस नोजल मिल जाता है, कार्टिस फिल्टर मिलता है, एक पेपर बैग मिल जाएगा और ड्राई वैक्यूमिंग। बाकी pull and push locking system के साथ आता है। आपको येलो कलर की बॉडी में देखने को मिलेगा जो कि काफी अच्छा लुक देती है इसको। अब Karcher का ये जो Vacuum Cleaner है ना काफी ज्यादा फेमस है एंड बाकी दो वैक्यूम क्लीनर्स के मुकाबले थोड़ा सा अच्छा परफॉर्म करेगा, तो डेफिनेटली बाकी दो के मुकाबले आप इस वाले को भी प्रेफर कर सकते हो। ये आपको सिक्स थाउजेंड रुपीज के आसपास की प्राइस रेंज में मिलता है। इसका जो प्राइस है काफी ज्यादा फ्लक्चुएट होता है, बट हाँ एट नंबर 3 मैं आपको इस वाले Vacuum Cleaner को रिकमेंड करता हूँ। Now guys here comes the second one which is American Micron. यार American Micron का ये जो Vacuum Cleaner है ना लिटरली काफी ज्यादा अच्छे परफॉर्मेंस के साथ आता है, बट इसका जो प्राइस है थोड़ा सा ज्यादा लगा मेरे को, सो that ये नंबर 2 पे। यहाँ पर आपको wet and dry vacuum cleaner मिलता है। 21 लीटर का इसका स्टेनलेस स्टील ड्रम आ जाता है। यहाँ पर आपको ब्लोअर भी मिलता है एंड HEPA filter भी मिलता है। 1600 वॉट्स की कैपेसिटी के साथ आता है। उसके अलावा इसकी जो मोटर है वो 100% कॉपर की मोटर है। यहाँ पर इसकी जो सक्शन पावर है ना वो 28 केपीए की है, जो कि लिटरली काफी ज्यादा है एंड काफी अच्छी है। आपको वॉशेबल रीयूजेबल डस्ट बैग्स देखने को मिल जाएंगे इसके अंदर। रेड ब्लैक स्टील तीन कलर्स के कॉम्बिनेशन में आता है। आपको इसमें कुछ इतनी अटैचमेंट्स देखने को मिल जाती है जो कि आप स्क्रीन के सामने देख सकते हो। जो कॉर्ड लेंथ है वो 5 मीटर आती है। ओवरहीट प्रोटेक्शन भी मिल जाती है आपको। अब देखो यार नो डाउट ये जो vacuum cleaner है ना, काफी ज्यादा अच्छा परफॉर्म करता है। इन परफॉर्मेंस टेन में से टेन मार्क्स मिलते हैं इसको, बट जो प्राइस है वो थोड़ा ज्यादा आता है, लगभग एट थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज के आसपास मिल जाता है ऑन अमेज़न। लिंक्स डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं। आपको यहाँ पर एक साल की वारंटी मिलती है in total. So yes, in performance number one निकल के आता है, लेकिन इन वैल्यू फॉर मनी ये नंबर टू पे है, because price इसकी काफी ज्यादा है in comparison to next one जो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। Now guys, here comes the last and the best one, which is Agaro Ace 1600 watts। यार सेम 1600 वाट की वेटेज के साथ ये wet and dry vacuum cleaner आपको देखने को मिल जाता है। इसमें आपको ब्लोअर फंक्शन भी मिलता है। इसकी जो सक्शन पावर है वो 21.5 kPa निकल के आती है। 21 लीटर्स का इसका स्टेनलेस स्टील ड्रम है एंड ये Vacuum Cleaner भी काफी इजी टू यूज है। आपको सेम 5 मीटर की कॉर्ड लेंथ मिल जाएगी, 360 डिग्री स्वेवल व्हील्स आते हैं तो आप इसको किसी भी डायरेक्शन में मूव कर सकते हो एंड आपको वन ईयर की वारंटी मिल जाती है। अटैचमेंट्स की बात करूँ तो कुछ इतने अटैचमेंट्स आपको देखने को मिलेंगे इस Vacuum Cleaner के साथ। यार फिफ्टी एट हंड्रेड रुपीज के प्राइस पे आ जाता है ये एंड डेफिनेटली इस प्राइस में जो परफॉर्मेंस आपको देता है ना वो टू गुड निकल के आती है। सक्शन पावर American माइक्रोन की थोड़ी ज्यादा अच्छी है, बट दो हजार रुपए एक्स्ट्रा देकर अगर हम बात करें ना उसको लेने की तो मैं बिल्कुल नहीं लेता, मैं डेफिनेटली Agaro वाला ले लेता अगर मेरे को लेना होता। बाकी गाइस चॉइस इज योर्स। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर हम बात करें पांचों में से कौन सा Vacuum Cleaner आपको लेना चाहिए, अगर आपका बजट पांच से छह हजार है तो Agaro वाला ले लेना, बट अगर फिक्स फाइव थाउजेंड के प्राइस पे स्टाकोस से ऊपर जा ही नहीं सकते तो आप BLACK+DECKER ले सकते हो। Eureka Forbes अगर आपको पांच हजार रुपए के आसपास मिल जाए तो ले लेना, बट फिफ्टी एट हंड्रेड में बिल्कुल प्रेफर नहीं करता मैं आपको। थर्डली आता है Karcher। अब जो Karcher वाला है ना उसमें आपको स्टोरेज थोड़ी ज्यादा मिलती है बट वेटेज थोड़ी सी कम हो जाती है। लास्टली आते हैं दो, अगर आपका बजट सिक्स थाउजेंड के आसपास स्टक है Agaro ले लो, बट अगर आप बजट बढ़ा सकते हो तो आप American माइक्रोन ले सकते हो at the price of around nine thousand rupees. बाकी गाइज आज की इस वीडियो में बस इतना ही। बताना नीचे कमेंट्स में कैसी लगी ये वीडियो। बाकी इसी टाइप की वीडियोस आपको और देखने को मिलेंगी ETetra Hub पर। मैं आपसे मिलता हूँ जल्दी किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में।